Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हो आप सभी? तो मैं हूँ Anita और आज मैं cake बना रही हूँ। तो वैसे तो मैं cake की बहुत सारी रेसिपी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो आप भी तक जितने भी मेरी फैमिली में बर्थडे हुए हैं, मतलब जेठ के बच्चों के या फिर मेरे बच्चों के, तो सभी का cake मैं ही बना रही हूँ। लॉकडाउन चल रहा है, आप सभी जानते ही हैं। तो आज तो बहुत ही मेन cake है मेरे लिए, बहुत इम्पोर्टेंट cake है ये। तो आज मेरे बेटे का बर्थडे है अर्नव का, तो अर्नव का cake भी आज मैं ही बना रही हूँ। तो बाज़ार से कोई भी सामान लाना हम पसंद नहीं कर रहे हैं कोरोना काल के चलते हुए। तो चलिए हम cake को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बाउल ले लेते हैं और एक स्टेनर ले लेते हैं, छलनी वही। अगर आपके पास इस तरह की छलनी नहीं है तो आप आटा छलनी भी ले सकते हैं। और मैं यहाँ पर जो मेज़रमेंट कर रही हूँ, ढाई सौ एम एल के कप का मेज़रमेंट कर रही हूँ। तो मैंने एक कप यहाँ पर सूजी ले ली है। तो मेरे पास सूजी थोड़ी सी मोटी है तो मैं इसको बारीक कर रही हूँ। तो बारीक करने के साथ साथ मैं सारे जो इंग्रेडिएंट है इसी में डाल के मिक्स कर लूँगी। तो एक कप मैंने सूजी ले ली है और एक कप का आधा कप मैंने यहाँ पर दही ले ली है। आधा कप दही के सामने आधा कप दूध लेंगे हम। तो आप बस ये देखिए, जो भी आप मेज़रमेंट करें एक ही कप से करें, उसी का आधा चौथाई जो भी कुछ लग रहा है उसी के बराबर का मेज़रमेंट करें। और मैंने वही जो है आधा कप यहाँ पर चीनी डाल रही डाल ली है। अगर आप शुगर पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ पर जो है एक तिहाई कप शुगर पाउडर का इस्तेमाल करें। और बस मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप डाल लिया है घी। अब मैं यहाँ पर कोको पाउडर या डेयरी मिल्क की चॉकलेट या फिर कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। जो हर्षी का सिरप आता है चॉकलेट, मैं वही डाल रही हूँ। तो एक पाउच ये दस रुपये का आता है। तो मैंने पूरा पाउच यहाँ पर हर्षी सिरप का डाल लिया है। इससे चॉकलेट फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, बच्चों को बहुत ज़्यादा ये पसंद आता है। और यकीन मानिए इसके टेस्ट में कोई भी फ़र्क आपको नज़र नहीं आएगा। अगर आप कोको पाउडर डालते हैं या डेयरी मिल्क की चॉकलेट डालते हैं या फिर कॉफ़ी पाउडर डालते हैं तो वही सेम टेस्ट यहाँ पर आने वाला है। हालांकि जो कॉफ़ी पाउडर हम डालते हैं उसका टेस्ट थोड़ा अलग हो जाता है, कॉफ़ी के जैसा ही हो जाता है, लेकिन चॉकलेट का जो टेस्ट होता है वो बच्चे इतने इतना ज़्यादा पसंद करते हैं कि मानो अकेले ही खाने का जो है सोचते हैं कि सारा जितना भी cake बने हम ही खा लें। तो मैंने सारा सामान यहाँ पर जो है इस बाउल में यानी मिक्सिंग बाउल में डाल लिया है। अब मैं इसको थोड़ा सा पीस लेती हूँ, यानी इसको मिला लेते हैं। एक तो चीनी भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगी और हमारी जो सूजी है वो भी आराम से मिक्स हो जाएगी इसमें। तो दो बीस तीस सेकंड ही लगते हैं इसको, इस प्रोसेस को करने में। तो ये मैंने यहाँ पर जो सारा जो है बैटर डाल लिया है और अब मैंने यहाँ पर पौना चम्मच जो है खाने वाला सोडा होता है वो डाल लिया है और फिर से मैंने एक बार हल्का सा इसको फेंट लिया है। तो अब हमारा बैटर बिल्कुल बनकर यहाँ पर तैयार हो चुका है। तो मैंने एक cake टिन ले लिया है और इसको घी से अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है। तो नॉर्मली आप देख रहे होंगे मेरे हर एक वीडियो में मैं किसी भी बटर पेपर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। मार्केट के नॉर्मली बच्चों की जो वर्क बुक होती है उसी का एक पेपर ले लेती हूँ, थोड़ी सी उसको सेप देती हूँ और वही डाल लेती हूँ। तो यकीन मानिए बहुत ही अच्छा साबित हो रहा है ये मेरे लिए, तो मुझे बहुत ज़्यादा ये पसंद आ रहा है। तो जब घर में ही सब कुछ चीज़ें मिले तो हम बाज़ार से फिर क्यों लाए।
तो फिर मैंने ये बैटर cake टिन में डाल लिया है। बैटर हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका था। जब आप इसमें बेकिंग सोडा या फिर सोडा वगैरह डाल देते हो तो बैटर को ज़्यादा देर तक बाहर मत रखिए, उसमें बबल आ जाएँगे। तो बस हमारा बैटर तैयार है और ये मैंने एक नॉर्मल कढ़ाई ले ली है। आज मैंने कढ़ाई को प्री हीट भी नहीं किया है, नॉर्मल मैंने सादी इस तरह से कढ़ाई रख दी है। अब मैं गैस की फ्लेम को तो एकदम लो कर दूँगी और लो करने के बाद मैं जो है इस कढ़ाई को रख दूँगी। तो कढ़ाई को रखने के बाद यानी कि गैस का फ्लेम मैंने एकदम लो किया था और लगभग में पैंतालीस छियालीस मिनट हो चुकी थी और मैंने बीच में एक बार इसको चेक किया तो अब हमारा cake बनकर तैयार हो चुका है। तो आपकी पैंतालीस से पचास मिनट लग सकती हैं। तो बस अब इसको डिमोल्ड करने का टाइम भी आ गया है। तो मैं एक प्लेट ले रही हूँ और इसको डिमोल्ड कर रही हूँ और ये देखिए बहुत ही आसान से जो है ये डिमोल्ड हो गया। हल्का से मैंने इसको हाथ से टैप किया और जो ये बटर पेपर मैंने लगा था ये भी निकाल दिया है। तो बहुत ही बढ़िया सा स्पॉन्जी, बहुत ही बढ़िया सा टेस्टी cake हमारा बनकर तैयार हो चुका है। लेकिन अभी cake की जो है प्रोसेसिंग अभी कंप्लीट नहीं हुई है, अभी मुझे इस पर चॉकलेट सिरप डालना भी बाकी है। तो मैं एक छोटी सी प्लेट ले रही हूँ। अगर आपके पास कोई जाली है तो आप जाली ले सकते हैं, मेरे पास जाली नहीं है तो मैं इस तरह की जो है एक प्लेट रख रही हूँ और इसके ऊपर मैं चॉकलेट सिरप डालूँगी। तो ये मैंने दूसरा पैक वही हर्षी सिरप का ले लिया है और इसके ऊपर मैंने इसको डाल दिया है। चम्मच से इसको थोड़ा सा हम फैला देंगे ताकि हमारे सारे cake में ऊपर से नीचे तक अच्छी तरह से इसकी कोट हो सके और हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट भी कर सके। तो बहुत ईजी है इस प्रोसेस को करने, कोई दिक्कत नहीं आती है, बहुत आसानी से हो जाता है। बच्चों को ये इतना इतना ज़्यादा पसंद आता है ना, बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। और जब से मैंने cake बनाना स्टार्ट किया तो मेरे घर में cake इतना ज़्यादा बन रहा है, इतना ज़्यादा बन रहा है, मानो दूसरे तीसरे दिन बनता ही रहता है, बच्चे डिमांड करते ही रहते हैं और बच्चे क्या बड़ों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो मैंने जो है सारा चॉकलेट सिरप यहाँ पर डाल लिया है और मैंने एक चम्मच ले ली है और इसको थोड़ा सा मैं फैला लेती हूँ ताकि इसकी कोट पूरे हमारे जो है cake पर हो सके। तो ये मैंने पूरे जो है cake पर इसकी कोट अच्छी तरीके से कर लिया, आप देख पा रहे होंगे। तो अब बारी आती है इसको थोड़ा सा डेकोरेट करने की, जैसे कि बाहर से या मार्केट से cake वगैरह लाते हैं तो बच्चों के नाम वगैरह लिख के देते हैं। तो मुझे जो सही लगा मैं वो कर रही हूँ। तो मैंने घर में ही एक cake बना लिया और उसमें मैंने क्रीम डाल ली है और मैं यहाँ पर अपने बेटे का नाम लिख रही हूँ। तो आप भी इसी तरह का जो प्रोसेस करके अपने घर में अपने बच्चों को खुश कर सकते हैं, उनके लिए cake बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल है इसको बनाना, बिल्कुल भी जो हार्ड काम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं आती है। और अगर आपको कोई दिक्कत आती है, आप कुछ मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। और।
अगर आप यही cake मार्केट में लेने जाओगे तो यकीनन आपको ये ढाई सौ से तीन सौ रुपये ज़रूर पे करने पड़ेंगे। हो सके जगह जगह की बात आपको ज़्यादा भी पे करना पड़े। सबसे ख़ास बात यह ये घर पर बनाए हैं, हमें पता है किस तरीके से क्या सामान हमने इसमें डाला है, किस तरीके का सामान डाला है, कितनी साफ़ सफाई का हमने यहाँ पर ध्यान रखा है। तो टोटल प्रोसेस ये है कि हमने सही तरीके से इस cake को बनाया है, क्योंकि ये घर पे बनाया है तो बच्चों को खाने में भी कोई परेशानी नहीं होगी, नुकसान नहीं देगा। तो आप भी इस तरह का cake बनाइए, अपने बच्चों को खिलाइए, अपने फैमिली को खिलाइए। और फ्रेंड, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो मेरी रेसिपी को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए आप देखिए ये प्रोसेस और मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।